नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। लोक शिक्षण संचालनालय की ओर से सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार चौबीस को एक महत्वपूर्ण निर्देश प्रसारित हुआ है, जो कि सभी अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए है। इस आदेश की मुख्य बातें क्या है उसे जानेंगे और साथ ही साथ यह कार्य कैसे करना है ऑनलाइन उसे भी आज के वीडियो में हम जानेंगे। तो देख पा रहे हैं जैसा कि यह आदेश है, विषय अवकाश प्रबंधन पोर्टल में अचल संपत्ति विवरण IPR की एंट्री के संबंध में। तो उपरोक्त विषय अंतर्गत लेख है कि समस्त अधिकारियों, कर्मचारियों, शिक्षकों की अचल संपत्ति विवरण IPR का डिजिटलाइजेशन किया जाना है और IPR की एंट्री संबंधित अधिकारी, कर्मचारी, शिक्षक स्वयं करेंगे। एंट्री हेतु यूज़र मैनुअल इसके साथ संलग्न किया गया है। अतः आप अपने अधीनस्थ अधिकारी, शिक्षक, कर्मचारियों को सूचित करें कि वे अपने IPR की एंट्री अपने आईडी पासवर्ड का उपयोग करते हुए अवकाश प्रबंधन portal HRMIS leave management system में अपलोड किया जाना सुनिश्चित करें। जैसा कि हम cg school.in में ऑनलाइन अवकाश आवेदन करते हैं, वहीं पे यह ऑप्शन आता है, वह कैसे आता है उसे आगे हम जान लेते हैं। बहुत ही सिंपल प्रक्रिया है। तो यहाँ पे हम जान लेते हैं IPR की entry cg school.in portal में जो लीव मैनेजमेंट सिस्टम है वहाँ पे कैसे करेंगे उसे जान लेते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं HRMIS leave management system, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस आता है। यहाँ पे मोबाइल नंबर और पासवर्ड के थ्रू यहाँ पे लॉगिन हम हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं शैक्षणिक, गैर शैक्षणिक, यहाँ पे क्लिक करते हैं। इसके बाद टॉप लेफ्ट पे चार लाइन पे यहाँ पे जाते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सबसे नीचे में upload IPR का ऑप्शन दिख जा रहा है। तो upload IPR पे यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं अचल संपत्ति का विवरण IPR अपलोड करें और नीचे देख पा रहे हैं वार्षिक अचल संपत्ति विवरण फॉर्म यहाँ से डाउनलोड करें। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको वार्षिक अचल संपत्ति विवरण का फॉर्म यहाँ पे दिख जाएगा। इस तरीके से जैसा आप सभी इसे परिचित हैं तो यहाँ से आप इसे भर पाएंगे। इस तरीके से यहाँ पे वर्ष चुने, तो यहाँ पे वर्ष चयन करें। यहाँ पे 2015 से लेकर 2023 तक का यहाँ पे अचल संपत्ति का विवरण यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है भरने का। वर्षवार यहाँ पे आप बड़े ही आसानी से आप सबसे पहले जिस वर्ष का भरना है उस वर्ष का चुनाव करेंगे और यहाँ पे IPR फाइल अपलोड करें, केवल पीडीएफ अधिकतम 5 एमबी तक। यहाँ पे फाइल चुने पे क्लिक करेंगे और जिस भी फोल्डर में आपका फाइल होगा वहाँ से चूज़ कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही अपलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्रमांक, वर्ष, नाम, अपलोड दिनांक और फाइल देखिए, यहाँ पे क्रम से वर्षवार उसका विवरण यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरीके से बड़े ही आसानी से आप अपना अचल संपत्ति विवरण जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है उसको यहाँ पे बौद्धिक संपदा अधिकार यहाँ पे आप अपलोड कर पाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.